Hello everyone, welcome to Study with Ani. Study with Ani में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे reasons for the failure of the revolt और इसका जो कॉन्सिक्वेंसेस मतलब रिजल्ट क्या था, ठीक है, क्यों फेल हुआ था और रिजल्ट इसका क्या था। तो ये लास्ट वीडियो है, ये जो RevoltOf1857 का जो टोटल सीरीज़ मैंने बनाया है इसका लास्ट है। अगर आप लोगों ने इससे पहले का जो वीडियोज़ है नहीं देखा है तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाके देखिए कि एक RevoltOf1857 करके एक प्लेलिस्ट मैंने बनाया है, उसी में सारे वीडियोज़ इससे रिलेटेड मैंने रख दिया है, ठीक है। तो ये आप लोग काइंडली पूरा वीडियोज़ देख लीजिए। अगर ये देख लेते हैं तो कहीं से भी पढ़ने का, कोई भी बुक से पढ़ने का भी आप लोग को ज़रूरत नहीं है। टोटल मैंने स्पेक्ट्रम, फिर बिपिन चंद्रा, फिर जितना जनरल नॉलेज है, जीके है और तमिलनाडु बोर्ड, सबका जिस जो मैंने वहाँ पे बनाया है, ओके। तो आप लोग इसको फॉलो कीजिए और इसके बाद एक जो है एमसीक्यू सीरीज़ भी आएगा। तो चलिए ये लास्ट जो वीडियो है इसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। और एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप लोग अब देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। देखिए सब्सक्राइब करने में या लाइक करने में कोई पैसा तो लगता नहीं है, तो जस्ट ये थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है हमारा। तो काइंडली रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, थोड़ा सा चैनल को बढ़ाइए, okay. Now so reasons for the failure of the revolt. तो जैसे कि हम लोगों को पता है जो रिवोल्ट जो था वो लिमिटेड था, ठीक है ना, रीजन स्पेसिफिक था। टोटल जो था वो कोई भी थ्रू आउट द कंट्री नहीं था। टोटल ऐसा नहीं है कि चलो सॉरी <clears throat> बंगाल में अगर हो रहा है, स्टार्ट हुआ है तो फिर अवध में हो रहा है, फिर जाके महाराष्ट्र में भी हो रहा है, साउथ में हो रहा है, ऐसा नहीं था। क्योंकि देखिए रिवोल्ट जो स्टार्ट हुआ था ना टेंथ मई को, अगर ऑफिशियली बोले तो टेंथ मई को मेरठ में स्टार्ट हुआ था, लेकिन ये जो है ना इस डेट में होने का नहीं था, थर्टीएथ मई को होने का था। लेकिन क्या हो, क्या हुआ, थर्टीएथ मई को अगर होने का था तो ऑल ओवर इंडिया तो ये नहीं हुआ, रीजन स्पेसिफिक, मतलब जैसे अवध का, अवध को अनेक्स किया गया था मिस गवर्नमेंट में, और मंगल पांडे जो कि अवध से बिलोंग करते थे, तो बैरकपुर में जब रिवोल्ट होता है वहाँ पे, उसके बाद डायरेक्ट अवध में होता है। ऐसा नहीं है कि अवध में हुआ और फिर different all over the country में हो रहा है, नेशनलिज्म का फीलिंग हो रहा है कि हाँ चलो सारे ब्रिटिश को हटाएँ, ऐसा एकदम ही नहीं था। तो रीजन स्पेसिफिक था, कुछ कुछ लोकेशन जो बेसिकली जो नॉर्थ इंडिया था वही इफेक्ट हुआ था, बाकी जो ऑल ओवर इंडिया था वो इफेक्ट नहीं हुआ था, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न था, क्योंकि देखिए अगर अवध का सेना वहाँ पे, सेना को अगर वहाँ पे सप्रेस कर रहा है तो ऐसा नहीं है कि चलो अवध को सप्रेस कर रहा है तो चलो पंजाब से टोकरी जाके वहाँ पे मैनेज कर रहा है, रेनफोर्समेंट आ जा रहा है, ऐसा एकदम ही नहीं था, ठीक है। लेकिन यही ब्रिटिश लोगों का था कि अगर बंगाल का आर्मी वहाँ पे रिवोल्ट कर दिए हैं तो वो लोग क्या कर रहे थे, साउथ से लेके ले जाके, क्योंकि उस समय रेलवे लाइंस ट्रैक बन चुका था, 53 में बन चुका था, है ना, तो वो लोग अपना रेनफोर्समेंट कर लेके आ पा रहे थे, लेकिन हमारा जो है इंडियंस लोग जो हैं वो लोग नहीं कर पा रहे थे क्योंकि कोई लीडरशिप ही नहीं था, ठीक है ना।
देखिए लीडरशिप अच्छा था ही नहीं, क्योंकि एक बहादुर शाह जफर को इन्होंने लीडर बनाया था, वो भी इनको उनकी वाइफ जो है वो कन्विंस की थी जीनत महल, ठीक है ना, तब जाके वो माने थे। इससे तो बेहतर लीडर थे कुंवर सिंह, जिन्होंने टोटल एक साल तक रिवोल्ट को होल्ड करके रखा है ना, वो लड़ते रहे, प्लस जाके डिफरेंट जगह में जाके, देखिए अगर आप लोग बिहार वाला सीरीज़ नहीं देखे हैं ना रिवोल्ट का, तो वो देख लीजिए, RevoltOf1857 Bihar, उसमें आप लोग को पता चलेगा। मैंने वहाँ पर आप लोग को बताया है कि टोटल जो उन्होंने खाली बिहार तक ही सीमित नहीं रखा। एक तो बिहार में टोटल बिहार झारखंड अभी जितना है उसका लीडरशिप वो कर रहे थे। उसके बाद वो नाना साहिब के पास जाते हैं, ठीक है ना, कानपुर जाते हैं, वहाँ लड़ते हैं जाके, रेवा जाते हैं, हालांकि घुसने नहीं देते हैं, लेकिन वो उनका लीडरशिप था। प्लस जाके वो आजमगढ़ जाते, कितना जगह जाते हैं वो, लखनऊ जाते हैं, तो टोटल वो नॉर्थ इंडिया को पकड़ के रखे थे। अगर उसी समय उनका साथ कुछ और राजा लोग दे देते तो इस तरह का रिवोल्ट को इतना मुकम्मल गिरना नहीं होता, ठीक है ना। तो ये भी रीज़न था कि लीडरशिप स्ट्रांग नहीं था। बहादुर शाह जफर का तो कोई लीडरशिप ही नहीं था, वो एक तो मतलब बहुत ही एजेड थे, उनसे अच्छा तो उनका जो कमांडर था वो वक्त खान, तो वो कर रहे थे, ठीक है ना। तो एनीवेज, तो ये यहाँ पे लीडरशिप का जो कमी है वो हम लोग को देखने को मिलता है। फिर सेकंड है जो स्कर्सिटी ऑफ रिसोर्सेज। देखिए रिसोर्सेज नहीं था, हालांकि वो लोग जो मेरठ से जब निकले थे, मेरठ से वो जो ऑफिशियल्स को मार दिए थे ब्रिटिशर्स को, तो कुछ जो है आपका गोला बारूद प्लस वेपन्स वहाँ से निकाल के लाए थे, लूट करके लाए थे, लेकिन उसी में कब तक चलेगा, है ना। एक युद्ध होता है तो उसके लिए प्लान प्रोग्रामिंग बहुत सारा चीज़ करना पड़ता है, एक एस्टिमेट करना पड़ता है कितना खर्चा होगा, कितना गोला बारूद लगेगा, कितना आर्मी सप, सपोर्ट कर रहा है, दूसरी तरफ कितना आर्मी है, है ना। तो ये सारा कुछ प्लान प्रोग्रामिंग तो था नहीं, प्लस जाके उनका पास जो एम्यूनिशंस जो था, आर्मामेंट्स जो था, जो वेपन्स था, वो वेपन्स ख़त्म हो गया था। और सोफिस्टिक जो ब्रिटिशर्स के पास सोफिस्टिकेटेड गन्स थे, जो वेपन्स थे, है ना, तोप थे, तुम तो उनके पास तो था ही नहीं। जो इंडियंस है उन लोगों के पास था नहीं। वो लोग क्या है ना कि जो ट्राइबल्स लोग हैं वो बो एंड एरो लेके वो लोग लड़ रहे हैं, लाठी लेकर लड़ रहे हैं, भाला लेकर लड़ रहे हैं, और उन लोगों के पास वो लोग अपना राइफल से लड़ रहे हैं, ठीक है ना। तो कभी भी कंपेयर किया ही नहीं जा सकता, उनसे लड़ा ही नहीं जा सकता, ठीक है ना। एक गोली आके कहाँ पे लग जाएगा कुछ पता ही नहीं है। तो इसी तरह से ये रिसोर्सेज एकदम था नहीं। फिर है कि लैक ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। देखिए ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन बोल के कुछ था नहीं। आईएनसी का जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस बाद में जाकर बना, इंडियन नेशनल कांग्रेस जैसे कुछ था नहीं, है ना, कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर रहता तो उसका एक लीडर रहता, वो लीडर जो है सबको बांध के रखता, यूनिटी रहता, तो उस तरह का कोई यूनिटी था नहीं।
प्लस जाके जो एलिट क्लास था, जो रिच पीपल्स जो थे, जो लोग पढ़े लिखे थे, वो लोग इस रिवोल्ट को बॉयकॉट कर रहे थे, ठीक है ना, क्योंकि उनके पास ही था कि बहुत सारा पैसा था। अभी लड़ाई लड़ने के लिए, युद्ध लड़ने के लिए तो आपको पैसा चाहिए। हाँ, मुगल बादशाह था लेकिन वो तो खुद ही पेंशन में जी रहे थे ब्रिटिशर्स का, ठीक है, तो वो क्या पैसा देंगे। ओके, एलिट क्लास जो थे, बड़े बड़े ज़मींदार लोग जो थे, बैंकर्स लोग थे और भी सेठ मारवाड़ी जो थे, वो लोग इन, इस जो रिवोल्ट है इसको मान नहीं रहे थे, इसको बॉयकॉट किए थे। खाली बॉयकॉट ही नहीं, वो लोग ब्रिटिशर्स को हेल्प भी कर रहे थे, ठीक है ना, वो लोग खुश करने की कोशिश कर रहे थे ब्रिटिशर्स को कुछ पाने के पाने के लिए, या उन लोग जिस तरह से चल रहा है चलने के लिए। तो वो लोग के पास पैसा था, एम्पल पैसा था, लेकिन वो लोग देने के लिए राजी नहीं थे। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है, बॉयकॉट है, ठीक है। फिर ऑब्जेक्टिव कुछ नहीं था इन लोगों का, जो है ना कि एक सेंट्रल ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि हाँ चलो हमको मेरे हमारा सबका जितना भी राज्य है सबका हमारा एक ही पॉइंट है, एक ही है कि चलो ब्रिटिश को हटाए, ऐसा कुछ नहीं था। सब अपने अपने लिए लड़ रहे हैं। रानी ऑफ झांसी अपना एडोप्टेड सन के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है ना। अवध की जो है तो वो लड़ रही है बिरजिस कादिर के लिए, ठीक है। तो नाना साहेब जो है वो अपना पेशवाशिप के लिए लड़ रहे हैं। तो सब कोई अपना अपना खुद के लिए, खुद का वो लोगों का जो है ना, सबका सेल्फिश टाइप का जो है एक एक मोटो था, खुद के लिए मोटो था, वो रीजन स्पेसिफिक के लिए मोटो था, ऐसा नहीं है कि ऑल ओवर द इंडिया के लिए कोई मोटो था, ठीक है ना। प्लस जाके जो जिस तरह का क्लासेस आप फार्मर्स देखिएगा, प्लस जाके मनी लेंडर्स देखिएगा, वो लोग भी अपना खुद के लिए लड़ रहे थे। जितना section of the society involve इसमें हुए थे, वो सबका अपना ग्रीवांसेस था, खुद का ग्रीवांसेस था। जो फार्मर्स थे उनको ग्रीवांसेस था, परमानेंट सेटलमेंट ये सारे चीज़ लग गए थे, ठीक है। अवध में जैसे लास्ट में हुआ तो उतना दिन जो उनका जो राजा थे, मतलब नवाब थे, तो वो कम टैक्स लेते थे, लेकिन जैसे परमानेंट सेटलमेंट जैसे आते हैं, अवध एनेक्स हो जाता है तो परमानेंट सेटलमेंट का अंदर आ जाता है, तो उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा ही टैक्स पे करना पड़ता है, ठीक है। मनी लेंडर्स है, मनी लेंडर्स को क्या होता है कि फार्मर्स भी पैसा ले लेते हैं तो चुका नहीं पाते हैं, ब्रिटिशर्स कब्जा कर लेते हैं, जो क्या बोलते हैं कि जो उनका लैंड है, मनी लेंडर बीच में पिसते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह का सबका अलग अलग जो है मोटो था ब्रिटिश के साथ रिवोल्ट करने के लिए, ओके। फिर जाके ये देखिए नेशनलिज्म का, जैसे कि नेशनलिज्म का था नहीं, वही मैंने बोला कि ब्रिटिशर्स को पूरा हटा दो, पूरा स्वीप अवे करो इंडिया से, ऐसा कुछ भी नहीं था। वो लोग अपना अपना रीजन से या अपना अपना जो ग्रीवांसेस है उसके कारण हटाने की कोशिश कर रहे थे। आर्टिसंस जो लोग थे वो लोग क्या कर रहे थे, वो हटा रहे थे, वो लोग भी रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किए थे, क्योंकि इंडस्ट्रियल डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया था टोटल जो है, चार्टर जो है आपका, चार्टर के थ्रू 1833 का कि पूरा जो मतलब ब्रिटिशर्स का जो मतलब इंग्लिश का जो है वो मोनोपोली बंद हो गया था। तो एक ब्रिटिश एक इंग्लिश पीपल जो आके उस आपको चैलेंज कर रहे हैं बिजनेस में, अभी जाके सैकड़ों जो यूरोपियंस है वो बाज़ार में आ जाते हैं, तो फिर आर्टिसंस है या फिर हमारा जो घर घरेलू जो मैन्युफैक्चर है उनका जो बिजनेस है वो बंद हो जाता है। तो इसके लिए वो लोग खुद अपने अपने कारण के लिए लड़ रहे थे। ओके, तो इस ये सारा जो चीज़ हो गया, ये रीजंस हो गया, ये सब आप लोग अपना कॉपी में नोट्स बना लीजिए, ये सारे चीज़ जो है आप अपना आंसर राइटिंग में दे सकते हैं। ओके, नेक्स्ट जो है, चलिए ये सब तो कारण हुआ फेलियर का। अभी जब रिवोल्ट खत्म हो गया उसके बाद क्या होता है, तो कॉन्सिक्वेंसेस देख लेते हैं थोड़ा। तो कॉन्सिक्वेंस देखिए, 1858 का जुलाई में जो है ये जो रिवोल्ट है वो ख़त्म हो जाता है और ब्रिटिश क्राउन में ट्रांसफ़र हो जाता है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसका दिन खत्म हो जाता है, पोजीशन ट्रांसफ़र हो जाता है ब्रिटिश क्राउन में, क्वींस प्रोक्लेमेशन फर्स्ट नवंबर 1858 को। ठीक है, तो उसमें क्या क्या होता है देखिए, कुछ शॉर्ट टर्म प्लान्स बनता है, कुछ लॉन्ग टर्म प्लान्स बनता है ब्रिटिशर्स का। तो शॉर्ट टर्म में जैसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को वो लोग क्या करते हैं, रिवर्स कर देते हैं। फिर जो एनेक्सेशन होगा, एनेक्सेशन जितना हो गया उतना हो गया एनेक्स स्टेट, और इसके बाद और कुछ स्टेट एनेक्स नहीं होगा। ठीक है, इंडियन रूलर्स को क्या बोला जाता है कि आप लोग अपना पोजीशन रखो जो जो भी है और अपना एंजॉय करो। ठीक है, आप लोगों का कुछ स्टेट एनेक्स नहीं होगा, राइट। ये हो गया आपका शॉर्ट टर्म में। लॉन्ग टर्म में क्या होता है देखिए, पील कमीशन एक आता है, तो उस उस समय क्या था, यूरोपियन मिलिट जो मिलिट्री था ब्रिटिश इंडिया आर्मी का, उसमें क्या था, फाइव इज टू वन था, मतलब पाँच जो पाँच आपका पाँच जन बोल सकते हैं फाइव इज टू वन था, तो पाँच जन पाँच जन यूरोपियन अगर रहता है, सॉरी पाँच इंडियन अगर रहता है सोल्जर, तो उसमें एक यूरोपियन था, तो फाइव इंडियन था और एक यूरोपियन था। ओके, तो अभी पील कमीशन ने क्या किया कि ये अगर पाँच जन जाके विद्रोह कर देते तो एक सिपाही के लिए इन लोगों को संभालना मुश्किल है, तो यही हुआ था। ठीक है, जितना भी मतलब जो आर्मीज़ में जो मतलब रेजिमेंट में जिस तरह से विद्रोह हुआ उसी तरह से विद्रोह हुआ, क्योंकि इंडियन सोल्जर्स बहुत ज़्यादा थे ब्रिटिश सोल्जर्स के हिसाब मतलब आगे। ओके, तो उन्होंने क्या किया कि फाइव इज टू वन का हटा के टू इज टू वन किया कि दो इंडियन रहेगा तो एक ब्रिटिश रहेगा, इस तरह से। ओके, क्योंकि ब्रिटिश को वहाँ से यहाँ पे लेके आने में उन लोगों को बहुत खर्चा होता था, उन लोगों को ज़्यादा पेमेंट करना पड़ता था। ओके, तो यहाँ पे सस्ते में मिल जाते थे जो है आर्मी। नाउ उन्होंने और एक चीज़ किया कि देखिए पूरा बंगाल, बिहार और अवध, यहाँ ये जो था, ये कम्युनिटी जो था, मतलब बंगाल बोल सकते हैं, मतलब बिहार भी बंगाल का ही पार्ट था, तो बंगाल और अवध यहाँ से ज़्यादा मतलब विद्रोह हुआ था। ओके, तो उन्होंने इस चीज़ को पूरा बैंड ही कर दिया, मतलब अब जो रिक्रूटमेंट होगा, अभी जो जॉब मिलेगा, वैकेंसीज होगा, वो हम इन लोगों को नहीं देंगे, हम लोग किसको देंगे, गोरखा एंड सिख, इन लोगों को देंगे। और एक चीज़ इन्होंने क्या किया कि रेजिमेंट अलग अलग रेजिमेंट कर दिए, तोड़ना शुरू कर दिए, राजपूत का अलग रेजिमेंट, पंजाब सिख का अलग रेजिमेंट, ठीक है, बंगाल का अलग रेजिमेंट, तो मतलब कम्युनिटी को हिसाब से ये लोग अलग अलग करने लगे, तो ये इस हिसाब से वो लोग तोड़ने लगे। ठीक है, ये किए। फिर जाके मुगल एरा तो एंड हो जाता है, बहादुर शाह को अरेस्ट कर लिया जाता है और रंगून भेज दिया जाता है, वहीं पे उनका डेथ हो जाता है लास्ट में।
और बहादुर शाह को जब अरेस्ट किया जाता है, उनका जो बेटे थे, दो बेटे, उनको भी उनका आँख के सामने एकदम ज़ीरो पॉइंट में उनको मारा जाता है, ठीक है, गोली से। अच्छा, दो न्यू, दो न्यू पोस्ट क्रिएट किया जाता है, एक वाइसरॉय और एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ठीक है। तो देखिए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है ना, वो आप लोग बोल सकते हैं फॉरेन मिनिस्टर। एक तो पहले आप लोग, आप लोगों को पता है कि पिट्स इंडिया एक्ट के तहत जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल एक क्रिएट किया हुआ था, ठीक है ना, उसी त-, उसको हटा दिया, वो एबॉलिश हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है, और स्टेट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एक न्यू पोस्ट क्रिएट किया जाता है, वो वहीं पे बैठेंगे, वो एज अ फॉरेन मिनिस्टर है, ठीक है, फॉरेन मिनिस्टर होगा, और अभी का जो फॉरेन मिनिस्टर है उसी तरह का फॉरेन मिनिस्टर वो होंगे, और उनको जो हेल्प करेगा 15 मेंबर का एक काउंसिल बनता है, ठीक है, एडवाइजरी काउंसिल बनता है। और वाइसरॉय, देखिए वाइसरॉय जो है वो गवर्नर, जो गवर्नर जनरल है वही वाइसरॉय है, ठीक है ना, वही वाइसरॉय। अब वाइसरॉय क्यों बनाया गया, देखिए इससे पहले तो ईस्ट इंडिया कंपनी का राज चल रहा था, लेकिन अभी क्या हुआ, डायरेक्ट ब्रिटिश क्राउन राज करेगा। तो जहाँ पे ब्रिटिश इंडिया है वहाँ के लिए तो गवर्नर जनरल, क्योंकि वो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होंगे, वो मिलिट्री हेड होंगे, ठीक है ना, पूरा अपना, अ, मतलब अपना जो रूल है वो यहाँ पे लागू करेंगे। लेकिन ब्रिटिश इंडिया के बाहर में जो प्रिंसली स्टेट्स है, प्रिंसली स्टेट्स जो है वहाँ पे तो उन जो ब्रिटिश इंडिया का नियम है वो वहाँ पे लागू नहीं होता है, ठीक है ना। तो वहाँ गवर्नर जनरल कैसे होंगे, वो उनका तो मिलिट्री पावर या एडमिनिस्ट्रेटिव पावर नहीं होगा, वहाँ पर जो राजा है उनका पावर होगा। इसलिए वो वाइस रॉय मतलब रिप्रेजेंटेटिव ऑफ क्वीन, क्वीन का रिप्रेजेंटेटिव होंगे, इसलिए उनको उस वहाँ के लिए वो वाइसरॉय होंगे, और बाकी जो ब्रिटिश इंडिया है वहाँ के लिए वो गवर्नर जनरल होंगे, ठीक है। तो ये डिफरेंस थोड़ा सा आप लोग दिमाग में रखिएगा, राइट। नाउ अभी रिवोल्ट हो गया, कॉन्सिक्वेंस भी देख लिया, अभी थोड़ा सा सिग्निफिकेंस देखते हैं। ओके, सिग्निफिकेंस में क्या है, देखिए इस रिवोल्ट को इन्होंने, अ, जो है दबा दिया, वो एक ठीक बात है, लेकिन क्या हुआ ना, टोटल जो मास है ना, टोटल जो आम जनता है ना, आम आदमी है ना, वो लोग सड़क पे आ गए, वो लोग सड़क पे आके हथियार उठा लिए। ये भी एक बहुत बड़ा बात है, एक सिंगल प्लेटफॉर्म में, एक सिंगल प्लेटफॉर्म में आ गए और अपना will power दिखाए कि हाँ अगर हम चाहते हैं, अगर हमें, अगर ब्रिटिशर्स लोग देख लिया कि अगर ये लोग चाहेगा तो लोग हमको, हम लोगों को उखाड़ के फेंक सकता है, ठीक है ना, हमको सप्रेस, क्योंकि खाली इंडिया का जो सोल्जर्स लोग का डेथ हुआ था या, अ, खात्मा हुआ था ऐसा नहीं है, ब्रिटिशर्स का भी बहुत हुआ था, है ना, प्लस जाके बहुत पैसा भी नुकसान हुआ था। ओके, तो इन that sense वो लोग को इतना पता चल गया कि इंडियंस लोग अभी एजुकेटेड नहीं है, फिर भी वो लोग एक प्लेटफॉर्म में आके हम लोग से टक्कर लेने का साहस रखता है, स्ट्रेंथ रखता है, ठीक है ना। वो है कि चलो वो अपना बोज, एरोज, लाठीज ये सबसे कर रहा, हमारा जो सोफिस्टिकेटेड वेपन्स है उसके सामने, लेकिन उन, उन लोगों को, वो लोग में स्ट्रेंथ है, इंडियंस में स्ट्रेंथ है, ये ब्रिटिशर्स को समझ में आ गया था, ठीक है।
ये एक है ना, इस एक नेशनलिज्म, नेशन, नेशनल RevoltOf1857 नहीं था, लेकिन फिर भी एक नेशनलिज्म का बीज उन्होंने बो दिया जो RevoltOf1857 है, ठीक है। और देखिए सौ साल के, सौ साल से पहले ही हमने जो है इंडिपेंडेंट ले भी लिया इन लोगों से। तो नेशनलिज्म का बीज उस समय पता नहीं था कि नेशनलिज्म होता क्या है, ओके। तो धीरे-धीरे जो हम लोग देखेंगे सोशल रिफॉर्मर्स देखेंगे, वो लोग पढ़ना लिखना ये सब जानेंगे, फिर जाके एजुकेशन लोगों को आएगा, ओके। तो उसके बाद से स्टेप बाय स्टेप ये लोग नेशनलिज्म की तरफ ब-, ब-, बढ़ेंगे। और ब्रिटिशर्स लोग जब समझ गए थे कि हाँ ये ब्रिट-, इंडियंस लोग खत-, मतलब खतरा ब-, हो सकते हैं हमारे लिए, तो वो लोग क्या किए, जो एलिट सेक्शन है, जो पढ़े लिखे सेक्शन है इंडिया में, वो लोग को टारगेट करने लगे। और वो लोग को क्या करेंगे कि अपने जो पोस्ट है वो सब में जो काउंसिल है उसमें एक दो जन को अलाउ करेंगे, ठीक है। इस तरह से वो लोग को लेने की कोशिश करेंगे, फिर लेजिस्लेटिव असेंबली बनाएंगे। ये सब हम लोग पॉलिटी में देख चुके हैं, ओके। जो, न, मैंने, जो एक कितना सारा एक्ट्स आया है ना, वो एक्ट्स का जो एक वीडियो बनाया था उसमें आप लोग देख सकते हैं, ओके। Now और एक चीज़ है कि देखिए ये है ना कि इन RevoltOf1857 जो है इन यूनिवर्सल नहीं था, इनकंसिस्टेंट था, लेकिन फिर भी एक नया डायमेंशन जो है वो एक वो उन्होंने लेके आ गए। और एक चीज़ है कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी यहाँ पे देखने को मिलता है। अच्छा, एक चीज़ और देखिएगा आप लोग कि ये RevoltOf1857 के बाद ना देखिए यहाँ पे ना ज़्यादातर मुस्लिम लोग, अवध में बहुत मुस्लिम, अ, बिलोंग करते थे, अभी भी है, ओके, यूपी में। तो अवध में, अ, मुस्लिम है, प्लस देखिएगा बिहार में भी बहुत सारे मुस्लिम लोग पार्टिसिपेट किए हैं, बंगाल में भी पार्टिसिपेट किए हैं। तो आप लोग देखिएगा यहाँ पे, अम, इन इंग्लिश लोग, मुस्लिम लोग चूँकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ही एक्टिव थे, तो वो लोग अभी हिंदूज़ लोग को प्रायोरिटी देने लगेंगे। जो अच्छा अच्छा पोस्ट है, बेटर पोस्ट है, उनके लिए हिंदूज़ लोगों को वो लोग टारगेट करेंगे देने के लिए, हिंदूज लोग का ब्रेन वॉश करना स्टार्ट करेंगे। फिर देखिएगा जब 1909 जब न, सॉरी 1905 जब आप लोग का न, पार्टीशन ऑफ बंगाल होगा, उस, वहाँ पे देखिएगा कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी देखिएगा, वहाँ पे क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, हिंदू लोग को साइड करेंगे और मुस्लिम लोगों को वो लोग ब्रेन वॉश करने स्टार्ट करेंगे और अच्छा पोस्ट देने का करेंगे, ठीक है। इसी तरह से डिवाइड एंड रूल वो लोगों का मोटो बन जाता है, कम्युनिटी को डिवाइड करना स्टार्ट कर देते हैं, ओके। तो ये चीज़, ये चीज़ हो-, हम लोग को देखने को यहाँ मिल रहा है कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी देखने को मिला। तो ये लोग को लगा कि अगर हम लोग कम्युनिटी डिस्टर्ब करेंगे, कम्युनिटी को हटाएं मतलब तोड़ेंगे, तब वो लोग, तब जो हिंदू मुस्लिम दोनों का सेंटिमेंट में इफेक्ट करेगा और हम लोग अलग-अलग से अप्रोच कर पाएंगे ना। तो, अ, हिंद-, यहाँ पे हम लोग को वो देखने को मिलता है। और, और भी है कि चलो ब्रिटिश गवर्नमेंट कंपेल कर दिया इन्होंने कि ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल बंद करो और ब्रिटिश क्राउन को लेके आओ, ठीक है, लेके आता है। हालांकि इंडियंस के लिए उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता, एक, एक बड़ा व्यापारी जाता है तो दूसरा खुद एक व्यापारी बन जाता है, लेकिन मतलब, अ, ऐसा नहीं है कि ब्रिट-, ईस्ट इंडिया कंपनी चला गया तो बहुत अच्छा रूल हो गया हमारा, ब्रिटिश क्राउन के अंडर बहुत खुशी-खुशी सब रहने लगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो प्लान ऑफ एक्शन नहीं था। अभी इसके बाद हम लोग देखेंगे आईएनसी को कैसे, अ, होता है, पहले पहले देखेंगे सोशल रिफॉर्मर्स कुछ, ठीक है। तो मेन मेन जो सोशल रिफॉर्मर्स है, सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स है, वो सब देखेंगे हम लोग। उसके बाद एजुकेशन मिलता है इन लोगों को, फिर जाके आईएनसी का क्रिएशन कैसे होता है, और आईएनसी जब हो जाता है तब एक उस प्रोसेस के थ्रू किस तरह से मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट किस होता है, फिर जाके जो गांधी जी आते हैं तो फिर जाके किस तरह से होता है, ये हम लोग बाद में देखेंगे। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। आप लोग ये सारा नोट्स अपना जो आंसर राइटिंग है इसमें आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो हमने ये टोटल ख़त्म कर दिया। ओके, ये जो सीरीज़ चल रहा था थोड़ा डिले हो गया, लेकिन टोटल अच्छे से ख़त्म हुआ। नेचर कर लिए, रीजंस कर लिए, ठीक है ना। नेचर में हम लोग देखे हैं, मतलब क्वेश्चन आप लोग अगर नहीं देखे ना पूरा, ये पूरा सीरीज़ देखिए तभी आप लोग को क्लियर हो जाएगा, कहीं से पढ़ने का ज़रूरत नहीं होगा। तो नेचर में हम लोग कुछ कोटेशंस भी देखे हैं, ठीक है ना, प्लस क्वेश्चन आंसर किस तरह से बन सकता है वो हम लोग देखे हैं, ठीक है, कि ये क्या फर्स्ट RevoltOf1857 था या क्या था। ओके, रीजंस में हम लोग military causes, economic causes, social causes, religious causes सब देखे हैं। ओके, इनिशिएशन में हम लोग देखे हैं जो बैरकपुर में स्टार्ट होता है। ओके, स्पार्क जो है वो देख लिए हैं। फिर एक्सटेंशन में हम लोग सारा जो जहाँ दिल्ली में, कानपुर, फिर अला ये सब देखे हैं, ठीक है, झांसी। डिटेल्स में बिहार का टोटल एक डिटेल्स में हम अब अलग से बनाए हैं। ओके, कॉन्सिक्वेंसेस इसमें देख लिए, ओके, फेलियर्स भी इसमें देख लिए। अब इसके बाद जो है एमसीक्यू आएगा और फिर नेक्स्ट चैप्टर हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में मूव करेंगे। ओके, तो I am फिर से हम रिक्वेस्ट करें आप लोगों को, अगर आप लोग चाहते हैं कि और भी अच्छा अच्छा वीडियो मैं ले आऊँ दूसरे सब्जेक्ट के ऊपर, मैं कोशिश कर रही हूँ पॉलिटी का वीडियो स्टार्ट करने का नेक्स्ट वीक से। ओके, तो अब प्लीज़ आप लोग थोड़ा सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और थोड़ा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। ओके, तो ग्रोथ करेगा तभी मेरे को भी मन होगा कि चलो हाँ व्यूज़ आ रहे हैं तो मैं बनाऊँ। ओके, तो प्लीज़ थोड़ा सब्सक्राइब कीजिए। Okay, so thanks for listening, thank you, bye bye and take care.